तो गाज यह देखे रैंबो जो कि नेचुरल कलर दिख रहा है अभी आपको देखे कैसा लग रहा है लग रहा कि गहां से उठी हुई है और उपर की तरफ जा रही है तो गाज देखे नास्ते में क्या मिला है लाई नमकिन और प्याज स्मिर्च और यह गिलास मैं खा रहा और यह एक लेबर और इधर एक मिस्त्री खा रहा है तो गाज यह वाली वीडियो जो आप देख रहा है एक्चुलिए दो चार दिन पहले किया और मैं एक्चुलिए वीडियो इटिंग नहीं किया और दो तिन दिस में ब्लोग भी नहीं बना रहा हूं तो इसलिए आपको वीडियो थोड़ा लेट मिल रहा है इटिंग करने में थोड़ा टाइम चला गया तो जो अब यह वीडियो चलिए आपको दिखाता हूं कैसा है फ्लेश बैक है गाईज वेलकम बैक टुमा यूटूब चैनल अंदर राज ब्लोग में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो गाईज एक्चुलि मैं आज गया था लेवराना करने एक्चुलि काम करने गाव में ही किसी का घर जुड़ा आ था और वही करने गया था मसाला लेटा देने के लिए गया था तो गाईज ही रियाल्टी है दो तीन दिन वीडियो ऐसे ही मिलेगी अक्चुलि दिखाऊंगा आपको काम करते हुए और घर का थोड़े बहुत गाईज अभी आया था लंच करने के लिए और इस बगीचे के तरफ घुमने के लिए मैं आया इसमें बोला नहीं हूँ वाइस ओबर करना पड़ा है मुझे क्योंकि काम पर ज्यादा फोकस रहता है तो गाईज एक्चुलि छुटी हो गया है और मैं जा रहा हूं घर पे और सुबह सात बज़े से आना है और साम को छेवे तक जाना है एक्चुलि काम करके और दो पार क चुल लंच है खाना खाने घर जा सकते हो और बात यह आज बहुत लेट हो चुका है बज़ गया सात और बहुत ज़्यादा काम हो गया एक्चुलि 6 बोरी सिमेंट का माल बना है जो की जुड़ाया हुआ है दो दीवाल नो इंच का तो गाहेज एक्चुलि बहुत तो गाइच एक्षिली आज मौसम बहुत साफ है और धूब खिली है और मैं जा रहा हूँ फिर से काम करने के लिए लेवराना एक्षिली दो दिन का काम था और मुझे कुछ पैसों की जोड़ती आक्षिली मुझे प्रवेस पत्र लेना था इसलिए मैं काम करने के लिए जा र जितने सारे पिलर दीख रहे है उपर के छूटे हुए वही अम लोग को भरना है आज इदर मसाला बनता है मसीन के बगल में थोड़ा और देखें यह दो पिलर हो गए और तीन पिलर यह चार पिलर और पांच पिलर तो गाइच यह इतने सारे पट्रे हैं सेट्रिंग करने क इसलिए आपको नहीं दिखा पाया और बाकी सारा सेट करके इदर रखा हुआ है और एक और बनाना है त्रिकूर बोक्स वाला जो कि बाद में दिखाएंगे आपको कैसा बना है तो गाइच जो उपर के पिलर सारे दिख रहे हैं यह सारे सब सेट हो गए हैं बाद दिये जा रहा हूं और बाकी देखे एक हेल पर इधर है मिस्तिर उदर बैठने एक मिस्तिर इधर खा रहे हैं तो गाइच साड़े बारा बाद चुका और मैं जा रहा हूं खाना खाने के लिए घर पर एक्शली यहां पर लंच का टाइम हो गया है तो जा रहा हूं बहुत दूप आज खेली हुई है और आज भी बहुत सारा मिनुत करना पड़ा मुझे को गाइच सब के धान लग चुप के खेतों में और देखे सब की रूपनी हो गई है इधर बहुत सारे लोगों को इधर देखे इधर और मैं जा रहा हूं एतनी दूप में गर गाइच लिए नई बनाऊंगा या प्रवेसाब कोई काम करूँगा तो बोलेंगे लोग इसलिए वीडियो नहीं बनाता हूं और नहीं बोलता हूं बात यह है तो गाइज देखे यहां पर बोला जी मिल चुके हैं और देखे अभी यह दात्वान कर रहे हैं एक्शली रास्ते में मिल गए थे दूप से आकर के च्छा में बैठे हैं और अपने खेतों में पानी बरा रहे हैं वैकने वोलो हाई कर दो भाई कम तका है तो गाइज दूप अपनी तीज है कि बरदास नहीं हो रहा है एकलिए बहुत तेज है यह बारिस वाला गाम और दूप बहुत तेज होता है यह लग दूप नहीं है तो गाइज सबसे बड़ा नाकामियावी का नतीजा यह है कि ठीक से काम ना करना एकलिए मैं मुझे करना था तो मैं सोचा दोपार को कर लूँगा खाना खाया थोड़ा सा सो गया अब अब सोच रहा हो कि अफसाम को करूँगा वीडियो कब अपलोड और यहां पर सीड़ी बंद रही है तो गाइज यह देखें इंदर दनूस अभी फॉलके किसी बारिस हो रही है और गाहां के तरह देखें इंदर दनूस दीख रहा है आपको तो बिल्कुल नेचुरल दीख रहा है कलर अगर पानी नहीं बचाओ गए तो खुद प्यासे मर पर जायोगे विच लगाओ जीवन बचाओ देखें क्या लिखाया गाईज है फिर से वाई काईज मैं जा रहा है गर एक्टुली काम खतम हो गया और कल जाना है सुबे 5 बजे डालना है तो सुबे जाना कल जाना है दिल्ली दस बजे स्ट्रेन पकड़के जाएंगे I hope you guys वीडियो पसंद आ तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर चैनल को जूर से सस्क्राइब कर देना ठैंक्स प्रोचिंग देन बाए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए तब तक के लिए बाए The next morning Hey guys, good morning उस्प्रभात और मैं जा रहा हूँ आज सुबे सुबे पांच बज़े काम करने के लिए कि उनको दिल ली जाना है तो guys सुबे हो चुका है और हमें हो रहा है पांच बज़ कर पांच मिनट बहुत ही जल्द जा रहा हूँ तो guys काम खतम हो गया और पैसा भी नहीं मिला है अचली सुबे पांच बज़े से आये थे हम लो काम करने के लिए और उनका सीड़ी डल चुका है और काम पूरा खतम हो चुका है और हम लोग देखे जा रहा है मैं घर पे जा रहा हूँ और टाइम हो चुका है अभी अचली बारा बजने में छे मिट बाकी यारे चौन हो रहा है तुक की बात है यह गाइज की काम करो तो पैसा ना मिले पूरे बादल-बादल से दिख रहे है आपको और मौसम थोड़ा क्लियर है अभी बारिस हो सकती है अभी मोमेंट्स लेटर गाइज मैं अनदी की तरफ और यह लोग जहाँ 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 समय मिलता हैं लोगो को और थोड़ा सा जगह मिल जाए तो क्रिकेट क्रिकेट खेलना स्टार्ट कर देते हैं गाइज कुछ के अना चाहोगे तो गाइज देखिए लोग इनका नाम य जरूर देखेगा आप लोग तो गाइज आया था मैच देखने के लिए और मैच ड्रा हो चुका है और बाकि सब लोग जा रहे हैं घर्प की तरह वापस